Dark reality of Indian TV market, सच्चाई सुन लीजिए। सोनी के जो टीवी है ना वो ओवर प्राइस ही होता है, आप माने या ना माने। इसका जो पैनल यूज होता है ना वो LG के ही है। VU tv कितना दिन तक टिक सकता है? रेडमी के जो टीवी है ना दो से चार साल तक टिक सकता है। रियलमी और oneplus tv में रेकमेंड क्यों नहीं करता है? फिफ्टी थाउजेंड अगर आपका बजट है, कौन सा दो टीवी है जो आप ब्लाइंडली बाय कर सकते हो आज का डेट में? पिछले दो साल का अगर आप फेलियर रेट को एनालिसिस करोगी एलईडी और ओएलईडी टीवी का, तो काफ़ी इंक्रीज हुआ है। तो ऐसे ही आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं dark reality of Indian TV market. So video को आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम है लक्ष्मीधर, आप देख रहे हैं tech LDP Zone। अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे साथ ऐसे कनेक्टेड रहने के लिए और चैनल को थोड़ा सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। साथ में बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक एग्जाम्पल के साथ में वीडियो को शुरू करते हैं। आपका एक कंपनी है, आप एक प्रोडक्ट बनाते हैं और एग्जाम्पल के तौर पर आप ले लीजिए कि उस प्रोडक्ट को आप दूसरा कंपनी को बेच दिया है, बेच दिया यानी इन the sense कि वो प्रोडक्ट को बनाएगा, ब्रांडिंग सिर्फ आपका रहेगा। इवन जो क्यूसी जिसको बोला जाता है, जो क्वालिटी चेकिंग होती है, वो भी दूसरा लोग करेंगे, तो कैसा रहेगा? आप अपने प्रोडक्ट को अपना एम्प्लॉय को इंस्ट्रक्ट करके क्वालिटी चेकिंग कराना, किसी थर्ड पार्टी अगर मैन्युफैक्चरिंग करना है तो करने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चर करे, लेकिन आप जो है उसका क्वालिटी चेकिंग करें, ये थोड़ा ठीक ठाक बैठता है, है ना। लेकिन अगर आप ब्रांडिंग के साथ साथ क्वालिटी चेकिंग भी किसी थर्ड पार्टी को भेज दिए, तो फिर प्रोडक्ट को आप सर्टिफाई नहीं कर पाओगी कि इस प्रोडक्ट जो है आपका पैरामीटर का हिसाब से बैठता है या फिर नहीं। यहाँ पर ऐसा कुछ ब्रांड्स है जो ऑलरेडी थर्ड पार्टी को भेज दिया गया है, जस्ट सिर्फ अपना ब्रांडिंग उसमें है, मैन्युफैक्चर से लेकर क्वालिटी चेकिंग ले। आप हमें ये बताइए कि फिर ब्रांडिंग से फिर क्या मतलब रह गया है, जब थर्ड पार्टी ही आपका प्रोडक्ट बना रहा है, जब थर्ड पार्टी ही सर्टिफाई कर रहा है कि हाँ ये क्वालिटी चेकिंग ठीक ठाक है, इसका क्वालिटी जो है ठीक है, तो फिर ब्रांडिंग का कोई मीनिंग ही नहीं रह गया। तो ये है reality of Acer TVs. Hisense जो है तोशिबा के ओनर है, ऐसा कह सकते हो हाईसेंस और तोशिबा एक ही है, जैसे कि Redmi, Xiaomi, Mi. So Redmi TV जो है ना सैमसंग का पैनल यूज करता है। आज इस वीडियो बहुत सारा लोगों को बुरा लग सकता है, लेकिन हाँ मेरा व्यूअर्स को नहीं। एक जो रियलिटी है दोस्तों, मैं ये भी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सोनी और LG, इसका कोई भी आप एचडी का बात कर लीजिए, फुल एचडी का बात कर लीजिए, फोर के का बात कर लीजिए, अगर ये तीनों रेंज पर आप देखोगी पिक्चर क्वालिटी जो है क्लोज टू ईच अदर होता है। मैं ऑलरेडी इनका परफॉर्मेंस जो है देख चुका हूँ। तो अब से आप लोग लड़ाई झगड़ा करने का जरूरत नहीं कि ये उसका बाप है, ये उसका बेटा है, ठीक है। मोटोरोला, नोकिया, मार्क्यू, ये तीनों जो टीवी है एक ही कंपनी बनाता है। चलिए अब बात करते हैं, मुद्दे पर आते हैं। वन प्लस, रियलमी मैं रिकमेंड क्यों नहीं करता हूँ, उसका रीजन है दोस्तों, आप लोग बहुत सारा क्वेश्चन इसको लेके पूछे हैं। रियलमी टीवी का ऊपर मैं दो तीन वीडियो मेरा चैनल पर मौजूद है, लेकिन उसका बावजूद भी आप लोग पूछे, भाई फाइनली बता दीजिए लेना है ही नहीं लेना है। फिर आपने बोलते हैं कि वन प्लस आप क्यों रिकमेंड नहीं करते हैं, तो उसका रीजन ये है दोस्तों, कि मेरे को आसर वाला जो प्रॉब्लम बताया ना आपको, सेम केस में फेस हुआ है वन प्लस पर। रीजन ये है, इसीलिए मैंने आपको वन प्लस रिकमेंड नहीं करता हूँ। अब बात करते हैं रियलमी के ऊपर में। रियलमी को ऊपर में ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, अगर आप लोग नहीं देखे हैं फिर भी बता देता हूँ, जाके देख सकते हो, फिर भी बता दे रहा हूँ। मेरे को जो है यहाँ पर सर्विस प्रॉब्लम मिला है, इसीलिए मैंने आप लोग को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। मेरे को बोल के नहीं है, इनिशियल टाइम में बहुत सारे लोग को पैनल प्रॉब्लम आया था अपना फोर के टीवी पर, बाद में बहुत सारे लोग को सर्विस प्रॉब्लम हुआ, उसका reality टेस्ट करने के लिए मैंने फिर reality टेस्ट किया है, कस्टमर सर्विस कैसा है, और मेरे को भी पता चला यस सर्विस थोड़ी सी इंप्रूवमेंट करने का जरूरत है दोस्तों। और एक नो डाउट, आप अगर कोई अपना दोस्त जो है या फिर कोई अपना फ्रेंड सर्कल में किसी को भी पूछ लेना, अगर कोई sony tv का यूज़र है ना, मेरा सर्कल में मैं आपको बता सकता हूँ, एनालिसिस चाहे कुछ भी हो, sony tv का फेलियर रेट जो है लास्ट वन टू टू ईयर से इंक्रीज हुआ है, इसमें नो डाउट। लेकिन इसका मीनिंग ये नहीं दोस्तों कि, कि हम लोग बाय नहीं करना है, और इसका मीनिंग ये भी नहीं है कि सारे टीवीज पर प्रॉब्लम आ रहा है। अब बात करते हैं टीसीएल का, क्योंकि ये भी बजट प्राइस सेगमेंट पर काफ़ी अच्छे फीचर प्रोवाइड करते हैं। सो, जो बोला इसका पहले वही है, सर्विस थोड़ी इंप्रूवमेंट करने का जरूरत है। बात करते हैं अब व्यू। जब व्यू कोई बोलता है तो हमारा माइंड में जनरली होता है कि आपको एक बजट प्राइस सेगमेंट पर अच्छी फीचर और अच्छी क्वालिटी यानी बिल्ड क्वालिटी प्रोवाइड करने वाला ब्रांड है। तो इसका बारे में पहले अभी बात करते हैं। इसका जो मैन्युफैक्चरर है दोस्तों, इस मैन्युफैक्चरर का नाम है फॉक्सकॉन। ये है जो एप्पल के आईफोन जो बनाता है, ये वही मैन्युफैक्चरर है। तो इनके जो बिल्ड क्वालिटी को लेकर मेरे को कोई भी कंप्लेन नहीं है। आज तक तीन vu tv यूज कर चुका हूँ, कोई कंप्लेन नहीं है। रिसेंटली vu ब्लू एलईडी का भी रिव्यू किया था। तो build quality, picture quality, feature, ये तीनों में मैं आपको बोल सकता हूँ vu जो है बेहतरीन, आपको सर्विस भी इनका ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। हालांकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कॉल जो है कनेक्ट होने में इनको टाइम लगता है, उस चीज़ को सुधरना चाहिए। सो, आप लोग भी पूछ रहे थे कि एक vu tv अगर बाय करेंगे तो कितना साल तक यूज कर सकते हो। तो भाई देखो, ये प्रेडिक्शन करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है, चाहे आप ब्रांडेड टीवी बाय कर रहे हो या फिर नॉन ब्रांडेड टीवी बाय कर रहे हो, ऐसा आपको कोई गारंटी नहीं दे सकता है कि आपका टीवी जो है कितना दिन तक चल सकता है, अगर फ्रैंकली बताऊं। फिर भी मेरा आज पर माई ओन एक्सपीरियंस मैं आपके साथ इतना शेयर कर सकता हूं कि अगर आप एक vu tv buy कर रहे हो तो एटलीस्ट फाइव टू सेवन ईयर चलनी चाहिए। सो अब क्वेश्चन ये आएगा कि भाई हम आप लोग ने जब क्वेश्चन पूछे थे कि कौन सा टीवी को बाय करना है, जब आप ऑप्शन देते हैं, मैं फिर acertv या फिर दूसरा टीवी के बारे में क्यों बताता हूँ, क्योंकि आपका बजट का जो रेंज है उस हिसाब से और कोई टीवी बैठता नहीं है। और काफ़ी कॉमन क्वेश्चन पूछा गया था कि बेस्ट OLED TV कौन सा है, तो भाई LG का C1 वो फ्रैंकली है। पचास हज़ार यानी आपका बजट अगर फिफ्टी थाउजेंड है तो kounsa tv को आप ब्लाइंडली बाय कर सकते हो, मैं आपको वीडियो का स्टार्ट में बताया था। तो पहला टीवी है LG EQ seven five double zero या seven double five zero. Second option मैं आपको दे रहा हूँ sony का X74K। तीसरा ऑप्शन मेरा ये रहेगा samsung 4k crystal pro।
लेकिन एक चीज़ मैंने आपको यहाँ पर ये भी बताना चाहता हूँ कि इसका जो साउंड है थोड़ी सी कम सुनने को मिलती है। अगर अगर आपके पास साउंड बार है सो गो अहेड। आप अपने बजट का हिसाब से इन तीनों टीवी में से किसी एक टीवी को ब्लाइंडली चूज कर सकते हो। किस लिए? अच्छी सर्विस, अच्छी पिक्चर क्वालिटी, अच्छी बिल्ड क्वालिटी। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं किसी नए कंटेंट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। इस वीडियो किसी भी ब्रांड या किसी भी टीवी को ऊपर नीचे दिखाने का नहीं है, जस्ट जो रियलिटी है, जो हमें एक्सपीरियंस हुआ है, मैं आपके साथ वो शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है आपको यूजफुल होगी।